जय माता दी, जय माँ कामाख्या। क्या आपको ओपरी कसर की शिकायत है? भूत प्रेत वाले लोग आमतौर पर पागलों की तरह व्यवहार भी कर सकते हैं। भूत प्रेत बाधा व्यक्ति के शरीर के किसी भी अंग पर प्रभाव डाल सकती है, जैसे पैर, कमर, छाती, दिमाग और उसके जोड़ों पर भी। कई बार शरीर के किसी विशेष अंग पर लकवा भी हो सकता है, जिसका उपचार नहीं होता, क्योंकि वास्तव में वह कोई रोग है ही नहीं। जब कोई रोग है ही नहीं तो उसका डॉक्टरी उपचार कैसा? सिर पर प्रेत बाधा सवार होने पर व्यक्ति सुस्त और खोया खोया सा रहता है। वो लगातार एक ही वस्तु को निहारता रहता है और चेतना शून्य भी हो जाता है। ऐसा व्यक्ति डरा डरा सा, घबराहट और चक्कर आने की शिकायत भी कर सकता है। कई बार ये लक्षण रक्तचाप बीपी के भी होते हैं, परंतु रक्तचाप की जांच करने पर वह सामान्य ही पाया जाता है। डॉक्टर ऐसे लोगों को नींद की गोलियां दे देते हैं। वो सोचते हैं कि ये जातक कोई सदमा खा बैठा है, बिजली के शॉर्ट तक लगा देते हैं, फिर भी व्यक्ति ठीक नहीं हो पाता। ओपरी कसर से पीड़ित लोग, ओपरी कसर से बाधित लोगों का मन उचाट सा उड़ा उड़ा रहने लगता है। उन्हें अनावश्यक ही बिना बात की घबराहट सी महसूस होने लगती है। पीड़ित व्यक्ति या तो सोया रहता है या फिर उसे नींद नहीं आती। भूत प्रेत ग्रसित व्यक्ति को हिचकियां व उबासियां विशेषकर सुबह और शाम की आरती के समय आनी शुरू हो जाती हैं। कई बार बेहोशी की भी शिकायत हो सकती है। कई बार चेहरे पर सूजन आ जाती है और कई बार चेहरा पीला भी पड़ जाता है। कई बार थोड़ी बहुत सवारी भी आ सकती है।
यदि व्यक्ति उग्र आत्मा के प्रकोप में पीड़ित है तो उसकी आवाज़ में परिवर्तन भी आ सकता है। उसकी छाती और दिमाग में बोझ सा रहता है। कई बार उसका दिमाग पत्थर हो जाता है। रात के समय पीड़ित व्यक्ति को अपने घर में अनावश्यक घबराहट रहती है और भय लगता है। आँखों का रंग अपना वास्तविकता खो देता है और वो या तो लाल रंग की हो जाती हैं या बिल्कुल सफ़ेद हो जाती हैं। व्यक्ति का मानसिक संतुलन बिगड़ जाता है। उसके नींद और खान पान की मात्रा में कमी या बढ़ोतरी हो जाती है। कई बार जातक चलते चलते अपना भार नहीं झेल पाता, वो शराबी की तरह लड़खड़ा के चलने लग जाता है। कई बार पीड़ित व्यक्ति पर आने पर ये भूत प्रेत आत्मा अपने आप को देवी देवता या पीर पैगंबर बता के प्रसाद भी ग्रहण करने लग जाती है। भूत प्रेत पीड़ित व्यक्ति की कमर, हाथों, जोड़ों, कंधों, पैरों, घुटनों में दर्द की शिकायत रहती है, खासकर अमावस्या के आसपास के दिनों में। शरीर बिना किसी रोग के सूखता जाता है और पीला पड़ जाता है। कुछ अतृप्त आत्माएँ भटकती रहती हैं, क्योंकि उनमें संसारिक मोहमाया, भोग विलास और बदला लेने की प्रवृत्ति रहती है। और ये आत्माएँ भोग विलास के लिए पीड़ित व्यक्ति के शरीर का उपयोग भी कर सकती हैं और करती भी हैं। हमारे संपर्क में ऐसे कई पीड़ित स्त्रियाँ व पुरुष आए हैं जिनके साथ अतृप्त आत्माएँ निद्रावस्था में संभोग करती हैं। सबसे बड़ी बात ये देखने में आई है कि ये आत्माएँ पीड़ित लोगों के नजदीकी रिश्तेदारों अथवा मित्रों के रूप में ही शारीरिक संबंध बनाती हैं। आत्माओं की वासना का शिकार स्त्रियों में प्राय ये भी देखा गया है कि वह मां नहीं बनने देती और गर्भधारण के पश्चात भी गर्भपात हो जाता है। जन्म कुंडली में ऐसे ग्रह योग पड़े होते हैं जिससे पता चलता है कि जातक प्रेत पीड़ा अथवा ऊपरी कसर से पीड़ित है कि नहीं।
याद रखें, मार्कंडेय पुराण के अनुसार जो परिवार अमावस्या नहीं मनाता वो भूत प्रेत से ग्रसित ही रहता है। यदि आप डॉक्टरों के चक्कर लगा लगा के कई सालों से थक गए हैं और डॉक्टरी रिपोर्ट में कुछ भी नहीं आ रहा है, आप पितृदोष, काल सर्प दोष, नजर दोष, ओपरी कसर, प्रेत पीड़ा के उपाय करने के लिए हमसे मिल सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है 98788-69624। ओपरी कसर वाले लोग बगलामुखी मंत्र बोलते रहें, बहुत आराम मिलेगा। त्रीम त्रीम हुम हुम स्त्रीम कामाख्ये प्रसीद स्त्रीम स्त्रीम हुम हुम त्रीम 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 स्वाहा।